हलो दोस्तों अरद्धारेस अकेडिमी के यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों राजस्तान पटवार भरती परिक्षा 2020 के सेलेबस के अनुसार दोस्तों टोटल जीके जिसमें संपूर्ण जीके आ गया दोस्तों चाहे आप साइंस की बात कर ले चाहे आप मोडल पेपर तो कंप्लीट हो चुका है आज दोस्तों इसमें दूसरा नंबर का मोडल पेपर है तो वीडियो आपको पूरा देखना है और ये पता लगाना है कि आपको कितने किशन है वो आते हैं और कितने किशन है वो नहीं आते तो दोस्तों वीडियो पूरा देखना आ कौन सा युगम है वो बिलकुल सही सुमेलित है यहाँ पर दे रखा है तो देखो यहाँ पर जोदपुर एनियमित बुजाकार सिकर अर्द चंद्राकार जसलमेर मयूराकार करोली बक्ताकार तो दोस्तों इसमें कौन से युगम सही सुमेलित है अपने को कूट बासा में बता अर्द संद्राकार जैसी है और कैरोली की है दोस्तों बतकाकार ठीक है यहां पे दोस्तों देखो इसमें बाकी और दे रखा है जोधपुर एनियमित बुजाकार और जैसलमेर मयूराकार यह दोस्तों अपने को यहां पे क्या दे रखा है गलत दे रखा है ठीक है जैसलमेर है वो दोस्तो साथ दिसाओं वाले एनियमित बहुबुज के समान जैसल मेर के आकरती है और यहां पे जो जोधपुर दे रखा है जोधपुर के आकरती है वो औस्टेलिया माधिब के समान है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा एक और तीन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सुरी एक और चार सिकर और करोली बिल्कुल सही है तो डी नमबर का उप्सन बिल्कुल सही दो वा चार सही है इसमें नेक्स्ट है कौन सा यूग में सही नहीं है तो यहाँ पे देखो एक में प्राची नंचल है दूसरे में आधुनिक जिला या जिले है मतस्य प्रदेश के अंतरगत दोस्तों आप सभी को पता है कि अलवर भरतपुर आते हैं जांगल प्रदेश के अंदर बिकानेर आता है और सीवी जन्दपद में दोस्तों चितोडगड आता है और यहाँ पे दोस्तों कबड़ी दिया गया है ठीक है कबड़ी जालोर ठीक है दोस्तों यह यहाँ पे ही है यह गलत दे रखा है ठीक है जो शिरोई जालोर का जो छेतर ह है वो अर्बूद परदेश कहलाता था ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डी नंबर का जो अप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे चलते हैं देखो राजस्तान का राज्ये खेल है तो राज्ये खेल कुन सा है तो आप सभी को पता है कि बास्केट वोल है वो राज्ये खेल है नेक्स्ट क्यूशन है मद्य परदेश राज्ये के साथ राजस्तान राज्ये के कितने जिलों की सीमा रेखा से जुड़ी हुई है यानि कि मद्य परदेश की जो सीमा है वो और राजस्तान के कितने राज्यों के साथ जुड़ी हुई है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दस जिलों के साथ में जुड़ी हुई है पांच नमबर प्रेसने आप यहाँ पे देख सकते हैं कि राजस्तान की परवत चोटियों को उनकी उंचाई के अनुसार अउरोही करम में अपने को दर्साना है या बताना है ठीक है तो सबसे उंची चोटी कौनची दे रखी है यहाँ पे तो दोस्तों देखो टोडगड टोडगड यहाँ पे जो सबसे उंची चोटी दे रखी है जिसकी उचाई 933 मिटर है ठीक है तो सबसे पहले यहाँ पर टोड़ गड़ उसके बाद में देखो खो जिसकी उचाई होती है वो है 920 मिटर और उसके बाद में बिलाली की है दोस्तो 753 मिटर और रोजा बाकर की है दोस्तो 730 मिटर ठीक है देखो यह जो मद्दे अरावली ह तीन भागों में बाटा गया है, एक उत्री अरावली, एक मद्दे अरावली और एक दक्षनी अरावली, ठीक है, तो मद्दे अरावली है, उसकी सबसे उची चोटी है, वो कौन सी मानी जाती है, तो वो मानी जाती है, दोस्तों, ये टोड़ गड़, ठीक है, और आप सभी को सबसे जो उत्री अरावली है उसकी सबसे उची चोटी रगुनातगड है तो इसका एक नंबर का उप्शन सही उत्र आगे देखिए शिक्स नंबर प्रेस ने निमन लिकित में से कौन सा पठार अरावली परवत से सम्मंद नहीं है तो अरावली परवत से दोस्तों कौन सा इस सम्मंद नहीं रखता है तीक है सी नंबर का उप्शन इसका सही उत्र साथ नंबर प्रेस ने राजस्तान के मरुस्तल में पाए जाने वाले अर्द चंद्राकार रेत के टीलों को क्या कहा जाता है तो दोस्तों सब को पता है कि बर्खान कहा जाता है अर्द चंद्राकार रे रावली परवस्रेणी निकट वर्ती छेत्रों में मरुस्तली करन के परसार को सिमित करती है। यह है कारण आर देखो, रावली परवस्रेणी संपूर संपूर्ण राज्य में दक्षन पस्चिम से उतर पूरव की ओर अविच्षन फैली हुई है। तो इसमें कौन से सही है, अपने को कूट बासा में इसका सही उत्र बताना है, तो इसका right answer हो जाएगा दोस्तों, यह दोनों ही कथन है, यहनि कि कथन A और कारण R, यह दोनों के दोनों हैं, वो सही है, और R A की इसमें सही व्याख्या करता है, ठीक है, क्योंकि मरुस्तल को आगे बढ़ने से रोकने के लिए, दोस्तों, अरावली की मैतो कूण भूमी का रहती है, ठीक है, A नमबर उप्षन, right answer, 9 नमबर प्रेशने, राज्ये का सबसे उचा पठार है, तो दोस्तों, कौन सा है, तो दोस्तों, आप सबी को पता है, कि राज्ये का सबसे उचा पठार है, जिसको अपन बोरा, सोरी, उडिया के पठार के नाम से जानते हैं, ठीक है, बी नमबर का उप्षन, इसका right answer हो जाएगा, आगे देखिए, दस नमबर प्रेस्ट है, राजस्तान में मैई जून महिनों में उत्पन होने वाली, धूल बरी आंदियों के लिए उतरदाई है, तो राजस्तान में मैई जून महिनों में उत्पन होने वाली जो धूल बरी आंदिया है, वो किस के लिए उतरदाई है, तो दोस्तों, वो है इसमें, कुछ इस्तानों पर सहेवन ये दाराओं की उत्पत्ती ठीक है, एक नमबर का उप्शन Sorry, एक नमबर का जो उप्शन है वो इसमें बिलकुल सही है, बाकी के दोस्तों इसमें दोनों है, वो गलत है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल एक सही है इसमें आगी देखिए 11 नमर का प्रस्न है कौन सा यूग में सही सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि गंगा नगर वैं हनुमान गड़ तो यहाँ पर बुरी बलुई मिटी यह इसमें गलत हो जाएगा उदैपूर वाचितोडगड में लाल काली मिर्दा अलवर जैपूर में दोमट मिटी कोटावा जालवाड में काली मिटी तो यहाँ पर सही सुमेलित कौन सा नहीं है तो C नमबर का नहीं है यह इसका राइट आंसर आगे देखिए राजस्तान राज्य में ही पूनता बेने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है तो वो है दोस्तो इसमें बनास नदी C नमबर का उप्शन सही उत्तर आगे देखिए तेरा नमबर का प्रशन है सांकडा बांध किस जिले में इस्तित है तो दोस्तो सांकडा बांध है वो कौन से जिले में इस्तित है राइट आंसर वो है अलवर जिले में आगे देखिए एक बीगा में कितने वर्ग गज होते है तो दोस्तों 1936 वर्ग गज होते हैं एक बीगा के अंदर आपको याद रखना है 1936 वर्ग गज यानि कि एक बीगा आगे देखें देखो रेवेन्यू चैन तथा जरीब के लंबाई कितनी होती है तो वो ते दोस्तों 33 फिट कितनी 33 फिट नेक्स्ट है जुन जुनों के संस्त पक वो थे दोस्तों मुहमद खां ये जुन जुनों के संस्तापक थे 17 नमबर प्रसने दक्षनी राजस्तान की जंजातियों में बढ़ा लिया का क्या अर्थ है दक्षनी राजस्तान की जंजातियों में बढ़ा लिया का क्या अर्थ है तो वो है दोस्तों दो पक्सों के दे विवाहे सम्मंद में मद्यस्ता करने वाला ये दोस्तों बढ़ा लिया का अर्थ है एक नंबर का उप्शन सही उत्तर नेक्स्ट है कंकती पहनी जाती है तो दोस्तों कंकती है वो किसमें पहनी जाती है तो ये कमर में पहनी जाती है कंकती सी नंबर का उप्शन इसका सही गुनिस नमबर प्रेस्ट है राष्टिय इस्तर पर किस राज़दानी पोसाग को माननेता मिली है तो वो है दोस्तो जोदपुरी कोट को ठीक है नेक्स्ट है आदिवासियो का कुम्ब कहा जाने वाला बेनेस्वर मिला किस जिले में लगता है तो कौन से जिले में लगता है त इसका अपबन बेनेस और दाम के नाम से जानते हैं, आगे देखियो, 21 नूमर प्रेस्ट है साम्बर जिल में नियमन में से किस देवी का मंदिर इस्तित है, तो यहाँ पर दोस्तों साकंबरी माता का मंदिर है तो ए नमबर उप्शन सही उत्तर 22 नमबर प्रेसने सुमेलित करें देखो यहाँ पर एक तरफ है दोस्तों जो संत संपरदाय है ठीक है और दूसरी तरफ है दूसरी तरफ है दोस्तों इस्तान दे रखा है यानि कि दोस्तों इनकी जो दर्गा है वो कहांपर है ठीक है ये बताना है तो देखो सेख हमुमिदीन मिठे महाबली की जो दर्गा है वो दोस्तों कहांपर है तो वो गागरोन जालावाड में है ठीक है दूसरा देखो मुलाना जियाउदीन की दर्गा है वो कहांपर है तो ये दरगा कहां पर है तो सब को पता होना चाहिए दोस्तों ये जेपूर में है ठीक है शेक नजमुदीन की दरगा है वो कहां पर है तो ये दरगा है दोस्तों फत्यपूर में और शेक बाबा इसहाक की दरगा कहां पर है तो ये खाटू में है तो इसका राइट आंसर क्या ज जाता है मुर्तक को समसान ले जाने के लिए परियुक्तबास या लकडी की अर्थी को कहा जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बैकुंठी सी नमबर का उप्शन इसका से उतर नेक्स्ट है रेगिस्तान का जल महल किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है दोस्तों बटाटू का कुवा ठीक है बटाटू के कुवा को दोस्तों रेगिस्तान का जल महल कहा जाता है ठीक है और ये बटाटू का कुवा है वो कहाँ पर है तो ये दोस्तों बाड मेर के अंदर ठीक है बाड मेर जिले के जो बायतू पंचायच समिती है वहाँ पर ये दोस्तों मंदीर है दूसरी तरफ इसलाव sucker है तोığın पर आपको ज्वाला मंता का मंदीर यह तलवार गलट दे रखा दोस्तो ज्वाला मंता का मंदीर है कहांपर है आप सभी को पता है की जोब lijर में है ठीक है यहांपर दिखो नमर का है ठीक है तो डी नमबर का उप्षन इसका राइट अंसर हो जाएगा यह गलग दे रखा है यहां पे 26 नमबर प्रेस्ट ने है निम्न सहरों को राजस्तान के एकिकरण के समय सरकारी कारियलों के साथ समयलित कीजिए तो यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं भरतपूर ठीक है पहले भरतपूर में जब राजस्तान के एकिकरण हुआ था तब वहां पर सरकारी कारियलों कोन सा था तो वहां पर दोस्तों सरकारी कारियलों कर्शी विभाग ठीक है और जोदपूर में क्या था दोस्तों जोदपूर में था हाई कोट बिकानेर में क्या था तो दोस्तों बिकानेर में सिक्षा विभाग था और उदैपूर में क्या था खनीज विभाग ठीक है तो यानि कि 4123 इसका राइट आंसर ए नंबर का ओप्शन इसका सही उत्र हो जाएग नेक्स्ट निमनलिकित में से कौन सा यूग में सही समेलित नहीं है एक طरभ परजामंडल दूसरी तरफ संस्तापक तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अलवर, अलवर का परजामंडल का संस्तापक यहाँ पे लादाराम वयास दे रखा है देखो जो अलवर परजामंडल की स्तापना है वो कब हुय थी तो 19-38 में हुई थी दोस्तो ठीक है हरी नारैंञ सर्मा वकूंज भी हरी मोग्दी के दौारा इसकी स्तापना किय गई थी जैसल मेर परजामंडल के संस्तापक मिठा लाल व्यास शिरोई परजाम अंडल के संस्तापक गौकुल भाई बट और करोली परजाम अंडल के संस्तापक हैं वो तिर लोग चंद मातूर बाकी इसमें तीन है वो सही है इस परसन का राइट आंसर हो जाएगा बी नमबर का उप्सन गलत दे रखाए 29 नमबर प्रेस ने मेवाड की किस राज कुमारी को 1810 इस्यू में अमीर खापिंडारी की सलापर जहर दे कर मार दिया गया तो वो है दोस्तो कृष्णा कुमारी ठीक है कृष्णा कृष्णा कुमारी थी और जोधपूर और जैपूर के मद्दे दोस्तों ये लड़ाई हो इन्हों ने दोस्तो उद्वेपूर की राज कुमारी थी ये कर्षणा देवी इनको दोस्तो ज़हर देकर मर्वा दिया था था ठीक है तो सी नमबर का उप्स़न सही था गा 31 नमबर प्रेस ने इसमें देखी दोस्तों राजस्तान लोक्षेवा आयोग के पर्थम अद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द ठीक है, D number का उप्शन इसका सेयुतर तेंटीस नमबर प्रेसन है, राजस्तान में पंचायती राजसंस्ताओं का मद्दे वरती स्तर है तो वो कौन सा है, तो वो है पंचायत समिती नेक्स्ट है, चौतीस नमबर प्रेसन है, राज्य का मुक्हे सचिव कारी करता है तो राजे का मुख्य सचीव है वो देखो ये बिनेट के सचीव के रूप में कारी करता है बिल्कुल सही है मुख्य मंतरी के सलाकार के रूप में कारी करता है ये भी बिल्कुल सही है सचीवों के मुख्या के रूप में भी कारी करता है बिल्कुल सही है civil सेवा के परधान के रूप में भी कारी करता है यह भी बिल्कुल सही है राजे के परधान के रूप में यह यहां पे गलत है तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा एक, दो, तीन, चार ए नमबर का option इसका बिल्कुल सही next है भारतिय सविदान के किस अनुछेद के अंतरगत राजेपाल राजस्तान के महादीवक्ता की नियुक्ति करता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अनुछेद 165 ए नमबर का उप्सन इसका सयूतर भारतिय सविदान का कौन सा अनुछेद यह उपलब्द करता है कि परतेक राज्य के लिए एक राज्य पाल होगा तो वो है दोस्तो इसमें अनुछेद 153 सी नमबर का उप्सन इसका सयूतर हो जाएगा नेक्स्ट है 138 नमबर प्रेस्ट है भारत के उच्टम नैले के नैदीसों के लिए अधी वर्षिता के अधिक्तम आयू क्या है तो वो है दोस्तों यहाँ पे 65 वर्ष बी नमबर का उप्सन सयूतर नेक्स्ट है भारतिय सविदान का कौन सा अनुचेद राष्टरपती से समंदित परधान मंत्री के कुछ करतव्यों को निर्दिष्ट करता है तो इसका सयूत्तर हो जाएगा वो है दूस्तों अनुचेद 78 माई 1906 में में कौन से प्रधान मंत्री लोकसबा में अपना बहुमत साबित नहीं कर सके वो है दोस्तों अठल बहरिवाजपी C number का option सही उत्तर नेक्स्ट है दुआ किस परकार का मिस्टरन है दुआ किस परकार का मिस्टरन है राइट आंसर हो जाएगा इसका guess mystery thos नेक्स्ट है निमनलिकित में से कौन सा बोतिक परिवर्तन नहीं होता है तो कौन सा बोतिक परिवर्तन नहीं होता है 43 नमबर प्रेशन निसले जेव उत्परेरक का udharan है तो जेव उत्परर का udharan है वह है enzyme Si नमबर उप्षण सउयूतर नेक्स्ट हैं भारतिये salt pitter है तो दोस्तों भारतिये salt pitter है वह कुंचा है तो वह है KNO3 B नमबर का उप्षण सउयूतर नेक्स्ट है एक हराकसिस का रासायनिक सुत्र क्या है एक हराकसिस यानि की ग्रीन विट्रोईल का रासायनिक सुत्र है वो क्या है तो वो है दोस्तो इसमें F.E.S.O. 4.3 ठीक है तो ए नमबर का उप्शन सहीतर गरों में काम आने वाले दर्पन में हम हमारा पर्तिविंब किस प्रकासिक किरिया के कारण देख पते हैं गरों में काम आने वाले दर्पन यानि की काच में हम अपना प्रतिविंब किस प्रकासिक किरिया के कारण देख पते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रावरतन की कारण एक प्रतिरक्षी अनुकिरिया के प्रकाशन में सामिल नहीं है प्रकाशन में सामिल नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें अदपके फल ठीक है नेक्स्ट है बायोमास से उत्पन जैव गैस में कितने प्रतिसत तक मीथेन गैस पाई जाती है तो कितने प्रतिसत तक मीथेन गैस पाई जाती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पिछेतर प्रतिसत तक ए नंबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है सोर विकिरन की सबसे महतोपूर्ण भूमी का है तो सोर विकिरन की सबसे महतोपूर्ण भूमी का है वो कौन सी है तो वो है जल नाइट्रोजन में सी नमबर उप्शन सेयुतर सूरिय की किरनों से कौन सी विटामिन प्राप्त होती है तो वो विटामिन है वो है दोस्तो इसमें विटामिन डी प्राप्त होती है आगे देखो सरीर में उत्को का निर्मान किस से होता है तो सरीर में उत्कों का जो निर्मान है वो दोस्तों किसे होता है तो वो होता है प्रोटीन से नेक्स्ट है किस चक्र को EMP पत कहते हैं तो किस चक्र को EMP पत कहते हैं तो वो है glycolysis गलाइकोलाइसिस इसका right answer भी नमबर और ओप उप्छन आगे देखिए 55 नमबर प्रास ने जीन विनीमे का परियोग सरोपरतमकिस ने किया तो जीन विनीमे का परियोग सरोपरतमकिस ने सत्तावन नमबर प्रेशन है मनुष्य में कौन से क्रोमोसॉम के मिलने से बालक का जन्म होगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पुरुस्ट का Y वे इस तरी का X सी नमबर उप्शन से यूतर नेक्स्ट है रक्त में बिलूरूबीन की मातरा बढ़ने पर रोग हो जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पीलिया सी नमबर उप्शन से यूतर 59 नमबर प्रेशना इसमें देखो योग्यतम की उत्तर जीविता के बारे में सरोपरतम किस ने बताया था तो किस ने बताया था तो दोस्तों हरबट इस पेंसर ने बताया था नेक्स्ट है सुखा सही सुनूता से समंदित है सुखा सही सुनूता से समंदित है तो वो क्या है तो वो है दोस्तों साइटो काइनिन सी नमबर उप्शन राइट आंसर आगे देखे एक सट नमबर प्रेस ने वर्तमान में राजस्तान विदान सभा के अद्देक्स हैं तो कौन है तो सिपी जोसी है ए नमबर उप्शन सही उत्तर नेक्स्ट है 2019 में देश स्वच्तम राजदानी का दर्जा है वो किसे मिला है वो मिला है दोस्तो भोपाल को नेक्स्ट है अमेजिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है तो इस पुस्तक के लेखक है दोस्तों नंदन नील केणी इस पुस्तक के लेखक है अमेजिंग इंडिया के 64-चापना है तो इनका جो संबंध है वो우드 दोस्तो छटर साल से है डीन अमर उप्शन से उत्तत आगे देखें 66-चापना है राजस्तान उनमील कहां इस्तापित है तो कहां पर इस्तापित है तो ये इस्तित है दोस्तों विकानेर में नेक्स्ट है यूरिया किस में संसलेसित होता है यूरिया किस में संसलेसित होता है तो वो यकरत में नेक्स्ट है राजस्तान से भारत की संसद में कुल कितनी सीटे हैं तो टोटल दोस्तों यहाँ पे 35 सीटे हैं C नमबर का उप्शन सही तर तो दोस्तों यह हो गया आज का जो अपना मोडल पेपर है वो सवाप्त हो चुका है अरद्यारेसेकेडिमी की यूटूब चैनल को सब्सक्राब जरूर करें बेल आइकन को दमाएं वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जै हिंद जै भारत